लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकून को प्रेस करें मैं उंकार हूँ दुष्टों की भव्यता और अस्थाई सफलता से प्रभावित होने वाले प्राणियों से मैं सदा प्रसन रहता हूँ किन्द सज्जनों के तब जब वा कथाऊं से प्रभावित होने वाले प्राणियों से मैं सदा प्रसन रहता हूँ ब्रम्हा ब्रम्हाणी की भगवान भगवती की शिव और शिवा की कथा का सूत्र पात करने वाला एक मात्र सूत्र धार हूँ मैं ओमकाई सुहाग रात में शिव पार्वती प्रेमा लाब करते हैं विदाई का समय समीव आता है तो मैंना अपनी पुत्री पार्वती के लिए विकल होड़ती है विदा की कारूनिक बेला सभी को पेड़ित कर देती है नाचते गाते देवगणव शिवगण बारात लेकर कैलाश पराते हैं शिव पार्वती की जैजैकार होती है शिव सभी का अभार मानते हुए तारकासुर से मुक्ति का आश्वासन देते हैं किन्तु ऐसी आनंद पून स्थिती बेभी परमश्यू भक्त नंदी के मन के स्थिती स्वस्थ नहीं थी उनकी बीडा का कारण जानने के लिए सुयशा उपस्थित हुए स्वामी आज आपके मुखमंदल पर विशा क्यों छाया हुआ है क्या कारण है कारण तो स्वाभाविक है मैं उसका उपाए सोच रहा हुआ कारण स्वाभाविक है और उपाए नहीं मिलता ऐसी क्या बात है मैं प्रति दिन हर पल भोले नात के दर्शन करता था परन्तु कई दिनों से भोले नात भवन से बाहर ही नहीं निकले मैं दर्शन भी नहीं कर सका इसलिए मेरा मन व्याकुल है भोले नात के भोले नंदी महराज विवहा के पश्चात भगवान्शिव और मापार्वती समाधिय इस तर्व पे तब दर्शन देंगे जब प्रणे का महा मिलन पून होगा इस समय जगत की समझ चिंता उसे मुक्त हो जाओती है चिंता हाँ ये समय केवल चिंतन का है हमारा ये प्रथम मिलन एक महापर्व तुमने घोर तपस्या करने के भश्चात हमें प्राप्त किया है इस सत्य से मैं परिचित हूं तो तुम्हारी इस कठोर तपस्या का उत्तर हम अपने प्रगाण प्रेम से प्रदान करें वह तो आप सदासे करते आये हैं मैं प्रक्रती हूं और आप पुरुश तुम शक्ती और मैं शिव हमारे इस प्रणे मिलन के महापर्व में कोई बात नहीं है दीवी दीवे करें दिमिकादिमिकडमरूबजे दिमिकर दिमिकर मरूबाजे शंकर के संग गौरा साजे आँ आँ शंकर के संग गौरा साजे शंकर के संग गौरा साजे दिमिकर दिमिकर मरूबाजे दिविकर दिविकर रूब आजे दिविकर दिविकर रूब आजे दिविकर रूब दिविकर रूब आजे दिविकर दिविकर रूब आजे दिविकर रूब आजे प्रित्मस्ततत पे चंत्रतेशों आजे मस्तक मन्ता की आहाँ है किरी में आरंद का उन्चव भोल है किरी में आरंद का उन्चव शिवशत्री करें आरंद का दव निमिक निमिक नमरूबाजे शंकर के संग गौरा साजे शंकर के संग गौरा साजे निमिक निमिक नमरूबाजे निमिक निमिक नमरूबाजे शिव पार्वती महामिलन के पश्चाद शिव लीला द्वारा ऐसे रूप जाल की रचना आरंब हुई जिससे तारकासुर मृत्य के निकट आता गया यद्यपी भगवान शिव ने देवराज इंद्र को तारकासुर के वदकार श्वासन दिया था फिर भी देवराज तारकासुर के भैसे मुक्द नहीं हो पाए बोले नाथ ने हमें आश्वासन दिया है कि शेक्री हमें तारकासुर के भैसे मुक्ती मिल जाएगी असुराधिपति महाबली तारकासुर की शे असुराधिपति महाबली तारकासुर की शे महाबली तारकासुर की शे रुक जाओ तुम लोग स्वर्ग में प्रवेश नहीं कर सकते परन तु क्यों स्वर्ग में हमें प्रवेश करने से रोक देका कारण स्वर्ग लोग तुमारा नहीं है महाभलितार का सुर्ग का है और जब तक तुम लोग महाभलितार का सुर्ग को स्वर्ग का अधिपती स्विकार नहीं क इसलिए जब तुम्हारे स्वामी ने अनादिकार रूप से सुरक पर अपना अधिकार राप्त किया, तो उनके मर्दाता प्धम्माजी ने उन्हें स्वरक से भाईश्कृत कर दिया, इतना सबकुछ घचने पर भी ये सत्य तुम्हारी समझ नहीं आया, इस स्वरक पर केवल इंद्र का अधिकार होता है, केवल इंद्र का, बंद करो अपनी ये बगबास, ले चलो इनको महाबली तारकासुर के पास, शोनितपोर, जाओ, अशुरा घृपती, महाबली, तारकासुर की जै, असुरागीपती, महाबली, तारकासुली, जये देवर्शी, आप और मेरे जय बोलने से ही, क्या वो दुष्ट स्वर्ग का अधिपती बन जाएगा? देवराथ संकट टालने के लिए कुछ सब इधर करने पड़ते हैं, किन्तु उनके अर्थ उधर नहीं हो जाते, नाराय, नाराय अर्थात, नारद लिला समय की बली हारी है क्या खूसर खूसर चल रहा है? खूसर नहीं, केवल घूसर प्रयत्द कर रहा हूं कि महाबली तारका सुर्के जैगोश करने का सत्य इनकी बुद्धी में घुश करने का सत्य बोलिए अतुरा धिपती महाबली तारका सुर्की जै! अतुरा धिपती महाबली तारका सुर्की जै! इंद्र ने महावली तार्कासुर का जैघोश कर उन्हें स्वर्क अधिपती स्विकार कर लिया इंद्र के जाथ साथ सभी देवनावने स्विकार कर लिया है लग्मान शिर्म ने मुझे तार्का स्वक को समझाने का आदेश दिया है मैं वही जा रहा हूँ और आप सब भी जैघोश करते हुए स्वर्क का मार्क पकड़ लीजिए ना रहे ना रहे असुरादी पती महाबली तार्का सुर्की चै छोड़ दो इने असुरादी पती महाबली तार्का सुर्की चै चलो महाबली तार्का सुर्क को यह समचार देते हैं कि देवताओं ने उनका जैघोश किया और उन्हें स्वर्क का अधिपती सुईकार किया कि चलो महाबली तार्का सुर्की चै वह तुम क्या कह रहे हो मेगासुर्फ जो सत्य है वही कह रहा हूं महाबली देवगड हमारी शक्ति और सामर्थ्य से भैवित हो गया है उन्होंने स्वर्क पर आपका अधिपत्य स्विकार कर लिया है यही उप्योग समय है जब शवर् कभी कभी हमें लगता है कि तुम हमसे भी अधिक बुद्धिवान हो तुम्हारा परामर्ष सुनकर हमें अध्यंत प्रसंदता हुई कि देवगर्ण है भी ठोंगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे आक्रमन की तयारी करो नाराय नाराय यह भूल कदापी ना करना देटराज जदी आपने स्वग्लोग पर आक्रमन किया तो भगवान शिवशंकर आप पर क्रोधित हो उठेंगे इससे पुर्वभी आप आपके साथ मिलकर मैं विचार करने ही तो यहां आया हूँ दैत्यराज भगवान शिवशंकर ने मुझे इसलिए तो यहां भेजा है भगवान शिवशंकर का संदेश सुनते ही आप अवश्य प्रसन्य हो जाएंगे संदेश कैसा संदेश शीख्र कहो नारद मैं यहां भगवान शिवशंकर की ओर से श्यांती का संदेश लेकर आया हूँ यदि आप देवताओं और शिमुनियों पर अत्याचार करना बंद कर दे तो शिवजी की क्रिपा आप पर हो सकती है यदि देवगण पर आपका आतंक समाप्त हो जाएगा तो आप पर भीश्य पुत्र का आतंक समाप्त हो जाएगा हां तो सारे विवाद की जड़ आतंक है सत्य तो यही है देट्यराज कि आतं से किसी को कोई प्राप्ति नहीं हुई और नाहीं किसी का हित हुआ है हुआ तो नहीं है हुआ भी नहीं और भविश्य में होगा भी नहीं दैत्यराज नारायन नारायन ये भी सत्य है तो फिर सत्य को स्विकार करने में आपत्य कहा है विलम क्यों हो रहा है दैत्यराज ये सत्य तो जगविदीत है जो शिवजी के आदेशानुसार आचरण करता है शिव जी उसकी सदा रक्षा करते हैं яют गोश तुम जो कह रहे हो वह सत्य है और मैं जो कह रहीं महावली नहीं आप नारत के बहिकावे ना आएं । मैं जेत। देवताpine का मित्र अधर हमारा शट्र है इने महावली ये कभीरी हमारा हुस्त नहीं सोचा प् WORK अधिपती स्विकार कर लिया तो आप विचार के हो और संदे कैसा वेगासुल ठीक कह रहे हैं स्वामी स्वर्ख पर तुरंथ आक्रमन करें और उस पर अधिकार करें नारत की बातों में नाय महावली यह ढूंगी है नारता परहता नारायन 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 आपकी आगया हो तो स्वर्ख पर आक्रमन के तैयारी करें महावली अवश्ष्ण स्वर्ख पर आक्रमन हो करें तुर्ण ने तो सदा सदा के लिए स्वर्ख से निश्खाषित कर दिया था कि ए उसने इतना सास केसे किया करा कि अई में स्वर्ख पर आक्रमन करने का विचार भी करें सास नहीं कि बोप झाल इन अगात है थ्रुष्वास और बलकर बरिचे कर देते हैं अग्ममी देव कि आतमल का भाव मन को विकल कर देता है पुरुशार्त की विरुटि को अपनाने वाले प्रतिकूल परिस्थिती से डरते नहीं प्रत्यूथ उसी को पैरो तले दबा कर कर्म के पत्थ पर बढ़े जाते हैं गुरुवर्थ परिस्तिती प्रत्कूल ही नहीं जटिल भी है तार का सुर्ख स्वर्ख पर आक्रमण करने आ रहा है गुरुदेव अब तो हमें ब्रह्मदेव के पास जाना ही होगा देवराज विदाता भी उसी की सहायता करते हैं जो स्वयव अपना सहायक सिब्ध हो सकता है अर्थ स्मश्ट है देवराज सदा भैभीत और आतंकित होकर देवताओं ने अपनी शक्ति का प्रयोग तार का सुर्ख के विरुद कभी नहीं किया देवदाओं के भै से तार का सुर्ख उसी तरह शक्तिशाली होता गया जिस तरह दुष्टों के भै से भैभीत होकर सज्जन दुष्टों को और अधिक दुष्ट और अत्याचारी बनाते हैं यही सट्या है कि गुरुवर्थ सट्य यही है भैवीत यह आतंकित होने का कोई कारण भी तो नहीं है देवराज बर्दान तौर का सुर्ण अपने तप के बल पर लिया है ब्रह्मा जी ने अती प्रसन्न होकर उसके सात्विक भाव या सथभावना के लिए उसे दिया नहीं है लिया अत्वा दिया जो भी है गुरुदेव तारका सुर्ख को ब्रह्मदेव का वर्दान प्राप्त पर आप सबको उनकी क्रिपा प्राप्त तारका सुर्ख को दिये गए क्रिपाहीन वर्दान का भेल प्रकट हो गया थे जब ब्रह्मदेव ने तारका सुर्ख को आप सभी को अपनी शक्ति का प्रदर्शन करके तौर का सुर्क को ऐसा दंड देना चाहिए कि वो स्वर्क के विशय में सोचने तक का साहस न कर सके ऐसा ही होगा गुर्देव हम ऐसा ही करेंगे हाँ हमें ऐसा ही करना चाहिए कि तो अब हमें तार का सुर्क आक्रमलका उत्तर देने के लिए तत्पड हो जाना चाहिए अवश्य में देव अवश्य हम तार का सुर्क आक्रमलका कफोर से गफोर उत्तर देंगे झाल झाल